कोरोना का कहर लगातार देखने को मिल रहा है। इस बीच एक और वायरस तेजी से जानवरों से इंसानों में फैल रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की ताज़ा रिपोर्ट से पता चला है कि कई देशों में कहर मचाने के बाद अब हमारे देश के बहुत से राज्यों में भी मंकी पॉक्स के केसेस देखने को मिल रहे हैं। ऐसे में कई लोग मंकी पॉक्स वायरस के लक्षणों को किडनी रोग से जोड़कर भी देख रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि क्या मंकी पॉक्स वायरस और किडनी रोग में कोई संबंध तो नहीं। Hello and welcome to our YouTube channel Kidney Failure Treatment presented by KARMA AYURVEDA, जहां हम आपको देते हैं किडनी से जुड़ी जरूरी जानकारियां। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे कि क्या मंकी पॉक्स वायरस और किडनी रोग में कोई संबंध तो नहीं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट करके जरूर बताएं। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो के एंड में कमेंट शाउट आउट जरूर एंजॉय करें। सबसे पहले आपका ये जानना बेहद जरूरी है कि आखिर ये मंकी पॉक्स क्या है। वैसे तो स्मॉल पॉक्स और चेचक से तो हर कोई परिचित होगा, कुछ इसी तरह मंकी पॉक्स भी है। मंकी पॉक्स को चेचक का ही एक हिस्सा माना जाता है। इस बीमारी पर health एक्सपर्ट्स की राय माने तो ये बीमारी काफी रेयर है, लेकिन टाइम पर इलाज न हुआ तो ये सीरियस भी हो सकती है। आपको बता दें कि फिलहाल इसका खतरा मिडिल वेस्ट अफ्रीका देशों में ज्यादा देखने को मिल रहा है। चलिए अब जानते हैं मंकी पॉक्स वायरस कैसे फैलता है। अगर बात करें कि मंकी पॉक्स वायरस कैसे फैलता या बढ़ता है तो आपको बता दें कि अगर कोई व्यक्ति मंकी पॉक्स से इन्फेक्टेड है तो ऐसे में अगर स्वस्थ व्यक्ति पीड़ित के पास जाता है तो वो भी इस वायरस की चपेट में आ सकता है। मंकी पॉक्स वायरस आपके नाक, आंख और मुंह के जरिए बॉडी में एंटर करता है, जो पीड़ित के घाव वाली जगह से निकलता है। इस बात का ध्यान दें कि ये वायरस केवल इंसान में ही नहीं बल्कि बंदर, गिलहरी और कुत्ते में भी पाया जा सकता है, जिसके कांटेक्ट में आने से आप भी इसके शिकार हो सकते हैं। वहीं पीड़ित मरीज तकरीबन 7 से 21 दिनों तक इस वायरस से पीड़ित रहता है। अब बात आती है कि आखिर इस वायरस को पहचाना कैसे जाए। आपको बता दें कि जिस व्यक्ति में बुखार, सिर दर्द, कमर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, थकान, कपकपी छूटना जैसे लक्षण दिखाई दें, इसके अलावा जिनके चेहरे पर दाने उभरने लगे और बॉडी के दूसरे हिस्से में भी उभरने लगे, तो आप समझ सकते हैं कि वो व्यक्ति मंकी पॉक्स वायरस से इन्फेक्टेड हो सकता है। लेकिन अब आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि बुखार, सिर दर्द, कमर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, थकान, कपकपी छूटना, ये सभी लक्षण तो किडनी खराबी के लक्षण भी हो सकते हैं। जी हाँ, किडनी खराब होने पर भी इस प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं। लेकिन आपको बता दें कि मंकी पॉक्स वायरस और किडनी रोग का कोई संबंध नहीं है। इसलिए हमारी आपसे सलाह है कि अगर किसी को बुखार, सिर दर्द, कमर दर्द, मांसपेशियों में दर्द, थकान, कंपकपी छूटना जैसे सामान्य लक्षण देखने को मिल रहे हैं तो इसे किडनी प्रॉब्लम समझने की भूल न करें, क्योंकि ये मंकी पॉक्स वायरस के लक्षण भी हो सकते हैं। चलिए जानते हैं कैसे करवाएं मंकी पॉक्स का इलाज। इस बीमारी से संक्रमित व्यक्ति एक हफ्ते में ठीक हो जाता है, मगर कुछ लोगों में ये बीमारी गंभीर हो जाती है और जानलेवा भी हो सकती है। मंकी पॉक्स का अभी कोई इलाज नहीं है, सिर्फ लक्षणों को कम करने की कोशिश की जाती है। मंकी पॉक्स वायरस से इन्फेक्टेड व्यक्ति को स्मॉल पॉक्स का टीका लगाया जाता है, जो इस बीमारी को रोकने में काफी हद तक मदद करता है। साथ ही खतरा भी काफी कम हो जाता है। कैसे करें मंकी पॉक्स से बचाव? आपको बता दें कि मंकी पॉक्स इन्फेक्टेड व्यक्ति को आइसोलेशन में रखा जाता है, जिससे दूसरे को ये बीमारी न फैले। फेस मास्क का इस्तेमाल और साफ सफाई का ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। अब आप समझ ही गए होंगे कि मंकी पॉक्स वायरस और किडनी रोग में कोई संबंध नहीं है, लेकिन आप खराब किडनी को ठीक करने के लिए आयुर्वेदिक उपचार भी ले सकते हैं, क्योंकि आयुर्वेदिक उपचार से किडनी को कोई साइड इफेक्ट का खतरा नहीं होता। आयुर्वेदिक औषधियों के साथ बैलेंस डाइट में फलों को लेने से आसानी से खून को बढ़ाया जा सकता है, इसलिए आयुर्वेदिक उपचार को लेने से किडनी फेलियर खून को बढ़ा सकते हैं। अगर आपकी किडनी में कोई भी समस्या है तो इसको अनदेखा न करें और अगर आप अपनी किडनी के लिए इलाज लेना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक इलाज सबसे सुरक्षित है, क्योंकि आयुर्वेदिक इलाज में आपकी किडनी को कोई नुकसान नहीं होता। आयुर्वेदिक इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है, जो अपना काम पूरा प्राकृतिक तरीके से करता है। अगर आप किडनी के लिए सबसे अच्छा आयुर्वेदिक उपचार चाहते हैं तो इसके लिए आप KARMA AYURVEDA से संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर आऊंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।